सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? जब से एग्ज़ाम फॉर्म निकले हैं, चाहे सेमेस्टर तीन हो चाहे सेमेस्टर पाँच हो, वन के तो खैर बच्चे अभी एंटर ही करा है, तो बहुत सारे बच्चों की ना एक क्वेरी आ रही है, एक डाउट आ रहा है कि सर हम हमारे परसेंटेज थोड़े से कम रह गए, हमें इम्प्रूवमेंट भरना है, तो किस सब्जेक्ट में इम्प्रूवमेंट भरना चाहिए और किस में नहीं भरना चाहिए, एक बार आप प्लीज सजेस्ट कर दें। तो मैं उसी के ऊपर डिस्कस करने वाला हूं आज, पूरी वीडियो उसी के ऊपर है। सबसे पहले हम ना ग्रेजुएशन के रिजल्ट को समझते हैं कि ग्रेजुएशन के जो रिजल्ट होता है वो किस तरीके से देखा जाता है, ठीक है। तो जो bcom का आपका रिजल्ट होता है, या ग्रेजुएशन कह लूं या bcom कह लूं मैं, सर जो bcom का रिजल्ट होता है ना, चाहे ऑनर्स हो चाहे प्रोग्राम हो, सबसे पहले हमें रिजल्ट के अंदर तीन डिवीजन में बांटे हुए हैं। दैट इज फर्स्ट डिवीजन, जिसे हम क्लास में कहा करते थे कि मैं फर्स्ट आया हूं, है ना, और दूसरा हमारा सेकंड डिवीजन और तीसरा हमारा थर्ड डिवीजन। तो सर क्लास में तो हमारे पास बच्चे थे तीस या चालीस हार्डली, उसमें से तो हम देख लेते थे कि भैया मैं तो फर्स्ट आया हूं क्लास में। लेकिन bcom लेवल पे ऐसा नहीं होता। bcom में एक परसेंटेज सेट कर दिया गया है कि अगर आपके इतने परसेंटेज बनेंगे तो इसको हम इस डिवीजन के नाम से जानेंगे। अगर आपकी परसेंटेज सिक्सटी परसेंट से ऊपर बनता है, सिक्सटी परसेंट से अगर आपकी परसेंटेज ऊपर आएगी तो इसका मतलब आपको मिलेगा फर्स्ट डिवीजन। अगर आपका परसेंटेज बनता है फिफ्टी से लेके लेकिन लेस देन सिक्सटी, लेस देन सिक्सटी परसेंट, यानी फोर्टी नाइन, फिफ्टी नाइन मान लो, तो आपको सेकंड डिवीजन में रखा जाएगा। अगर आपका फिफ्टी परसेंट से बिलो रहेगा तो हमेशा आपको किस डिवीजन में रखा जाएगा, थर्ड डिवीजन में। पहले तो ये समझ लीजिए, यानी हर एक बच्चा थर्ड डिवीजन आना तो तय है, पास जो भी होगा उसका थर्ड डिवीजन आएगा। सेकंड डिवीजन किसका आएगा, जिसका पचास से साठ के बीच में रहेगा, और फर्स्ट डिवीजन किसका आएगा, जिसका के सिक्सटी परसेंट या उससे अबव होगा। इसके साथ साथ हमारे रिजल्ट किस किस के बनते हैं, कुछ बच्चों के एसेंशियल रिपीट यानी ई आर, कुछ बच्चे फेल, या कुछ बच्चे एब्सेंट, ठीक है, तो ये कुछ एक रिजल्ट होता है। हम इसकी बात तो नहीं कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं। नाउ स्टूडेंट क्या करते हैं, कंपैरिजन करना स्टार्ट कर देते हैं अपने दोस्तों से। मेरे तो 80% बन गए हैं, तेरे कितने बने? और स्टूडेंट ने कहा कि मेरे 65 बने हैं। दोनों जिगरी दोस्त है, दोनों पढ़ने में होशियार हैं। ऐसे सिचुएशन में 65% वाले को लगने लगता है कि मेरे परसेंटेज कम है और 80% वाला को लगने लगता है कि मेरे परसेंटेज ज्यादा है। तो इस सिचुएशन में 65% वाला चाहता है कि मैं इंप्रूवमेंट भर दूँ, या फिर किसी के 50 है और किसी के 55 है। तो सबसे पहले कब इंप्रूवमेंट भरना चाहिए और इंप्रूवमेंट भरने के क्या फायदे और क्या नुकसान है वो भी देखेंगे। तो इंप्रूवमेंट का मतलब बेसिकली होता क्या है, जब आप अभी एग्जाम फॉर्म भर रहे हो, एग्जाम फॉर्म जब आप भर रहे हो तो इसी टाइम पे आपको ना इंप्रूवमेंट भरने का ऑप्शन मिल जाता है। सर इसके क्या बेनिफिट्स है, क्या नुकसान है? सबसे पहले लेट्स सपोज एग्जांपल, मैं सेमेस्टर एक 3 का पेपर ले लेता हूं एग्जांपल के लिए, या एक मैं ले लेता हूं सेमेस्टर 5 में, या मैं एक ही पेपर ले लेता हूं सेमेस्टर 3 वाले जो स्टूडेंट हैं। सपोज करो आपका जो फर्स्ट ईयर, क्योंकि आप जो रिजल्ट काउंट होता है वो ईयर वाइज होता है। मान लो आपका अगर फर्स्ट सेमेस्टर में एंड सेकंड सेम में इसमें आपके 8 आपका मान लो एसजीपीए बना या 6 बना और इसमें सपोज 7 बना, ओवरऑल इन दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड कर लो तो आपका एसजीपीए आ जाएगा एवरेज। तो 13 यानी 6.5 बना आपका, इसका मतलब अप्रॉक्स आपका 60% है, प्लस ही है 60% से। अब बात करते हैं सर अगर ऐसे परसेंटेज बनेगा और ईयर वाइज कैलकुलेट होगा, सेमेस्टर वाइज नहीं, ईयर वाइज देखते हैं जनरली, तो सेमेस्टर वाइज भी आपको शो तो होता ही है। और जो मैंने बताया ना 65 से 60 first year second year third year में डिवीजन में, तो वो फाइनल ईयर के पास होने के बाद मायने रखता है रिजल्ट। सेमेस्टर 1 सेमेस्टर 2 सेमेस्टर 3 का रिजल्ट नहीं, सबको कंक्लूड करके होता है।
अब सपोज मैं सिंपल सी बात करता हूं, मेरे पास सेमेस्टर अभी जो मैं पेपर दूंगा पांच का दूंगा, फिर बाद में छह का दूंगा। तो जब मैं सेमेस्टर पांच का पेपर, पांच सॉरी तीन का पेपर दूंगा मैं, और फिर बाद में चार का दूंगा। इन केस मेरे सेमेस्टर वन के अंदर, सेमेस्टर वन के अंदर कोई भी ईआर होगा तो मुझे अभी देना पड़ेगा सेमेस्टर तीन के अंदर। सेमेस्टर वन में कोई भी ईआर होगा तो अभी देना पड़ेगा। इन केस मैंने सेमेस्टर वन के अंदर सपोज मेरे एफए के अंदर मैंने पढ़ाई नहीं करी और मेरे एफए के अंदर सपोज करते हैं कि मेरे चार नंबर आए, यानी चार पॉइंट जब मिलता है तो बिल्कुल तैंतीस परसेंट ही मान के चलो आप, चार से नीचे को तो फेल ही कर देते हैं, तो चार नंबर मिले। आपने क्या करा कि हमने इंप्रूवमेंट भर दिया और इंप्रूवमेंट के साथ साथ, या सपोज करो चार की जगह थोड़े अच्छे नंबर कर देते हैं, आपके पांच नंबर आए, ठीक है, पांच पॉइंट्स आगे ग्रेड। हमने इंप्रूवमेंट भरा सर एफए के अंदर मुझे कम लगा और इंप्रूवमेंट भरा और मैंने सेमेस्टर तीन के साथ पेपर दिया, और अब पेपर देने के बाद इस रिजल्ट के अंदर हुआ क्या, मेरे रिजल्ट में एफए के अंदर अब मेरे आगे चार नंबर। तो आपका फाइनल रिजल्ट, क्योंकि स्कूल का सिनेरियो अलग होता है, अब आप क्या कहोगे सर दोनों में से ज्यादा होगा वो मान लेंगे, नहीं, पहला केस अगर चार आया तो आपको चार के साथ ही आगे बढ़ना पड़ेगा, ये वाला रिजल्ट इनवैलिड हो गया। जिसने इंप्रूवमेंट भरा है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। सपोज आपका आता है रिजल्ट में एफए में कितने पॉइंट आते हैं, तीन पॉइंट, तो आप हो गए फेल। तो जब तीन पॉइंट आया फेल हो गए, तो लेकिन पहले तो आप पास थे, अब आपने पेपर दिया अपनी मर्जी से तो फेल हो गए। तो ऐसे सिचुएशन में जिसमें आपके तीन आए हैं ये फेल ही कंसीडर किया जाएगा, आपको ये पेपर जब तक पास नहीं करोगे आपको पास नहीं होना दिया जाएगा। मतलब इंप्रूवमेंट भरते ही ये नंबर आपके जीरो हो गए। अगर आपके आते हैं मार्क्स नंबर मान लेते हैं कि आठ, तो आठ कैरी होगा। यानी इंप्रूवमेंट के अंदर आपको बड़े ध्यान से भरना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि जो नंबर आपको अलॉट हो गए और जो नंबर री एग्जाम यानी इंप्रूवमेंट देने के बाद उन दोनों में से कोई एक रख लेंगे, ऐसा मार्क्स में नहीं होता। आपको जो इंप्रूवमेंट में मार्क्स मिला है वही कैरी करना होगा, चाहे बच्चे के कम नंबर आ गए हो, चाहे ज्यादा, चाहे बच्चा फेल हो, ये बात है। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि भैया इंप्रूवमेंट भरना थोड़ा सा रिस्की तो है। अब किन बच्चों को इंप्रूवमेंट भरना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है एंड थर्ड ईयर है। अब इसके अंदर फर्स्ट ईयर के अंदर आपका सेमेस्टर वन है, सेमेस्टर टू है, सेमेस्टर थ्री है, सेमेस्टर फोर है, सेमेस्टर फाइव है, सेमेस्टर सिक्स है। मान लेते हैं छः पाँच चार तीन दो, हाँ, ये तो बड़ा कम हो गया, चार आठ सात, और आपने मेहनत करके यहाँ पे भी आठ ले लिया। अब हम इसका एवरेज निकालेंगे, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे सेमेस्टर तीन वाला बच्चा बड़ा परेशान होगा, यार तीन का इंप्रूवमेंट भर देना चाहिए, बड़े कम दिख रहे हैं इसमें। मैं टोटल देख लेता हूँ, छः पाँच चार आठ सात आठ डिवाइड छः, उसके बन गए six point three three S G P A, जो परसेंटेज बन गया एस जी पी ए। लेकिन अब बच्चा परेशान होगा कि सर सब कुछ तो ठीक है, चल सेमेस्टर वन में खुश थे, टू यार तीन में ना कम आ गए, बाकी सब में ठीक है, ये अच्छा नहीं लग रहा। तो वो जरूर कोशिश करेगा कि मैं तीन का इंप्रूवमेंट भर दूं, और भर भी देते हैं वो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके bcom में चाहे प्रोग्राम का बच्चा हो चाहे ऑनर्स के बच्चा हो, मिनिमम आपको 50% मार्क्स होने चाहिए। मिनिमम परसेंटेज आपके होने चाहिए कितने? 50। अगर आपके 50% नहीं बनते हैं, 50% अगर आपके हैं, तो आपको बहुत सारे कोर्सेज, सारे कोर्सेज कर सकते हो, यूपीएससी वगैरह सब कोर्स कर सकते हो, लेकिन कुछ खास कोर्सेज 50 से बिलो वाले नहीं कर सकते, जैसे एलएलबी, जैसे सीए डायरेक्ट एंट्री से, जैसे एमबीए, कई जगह पे एमकॉम भी, और सेम सीएस भी हो गया, सीएमए डायरेक्ट तो नहीं कर सकते, सेम आपका बीएड। तो अगर आपके 50 से बिलो आए तो आप इन कोर्सेज को नहीं कर सकते, ध्यान रखिएगा। बाकी आपके एसएससी, यूपीएससी, इन सबों की प्रिपरेशन में कोई परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, ठीक है ना। और मेनली हम इन्हीं कोर्स में से ज्यादा से ज्यादा जाते हैं। तो एक तो ये 50% मिनिमम इसलिए बोला जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके लाइफ में। और 50% कैसे, ऐसा नहीं कि इसके अंदर सर 40 आए नहीं माने जाएंगे, सब में 50, सबका टोटल। यहां पे बच्चे का ना फर्स्ट डिवीजन है और उसके 50 क्या 60% आ चुके हैं, तो उसे नो नीड टू री एग्जाम या फिर इंप्रूवमेंट भरने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। इस बात का ध्यान रखिएगा।
अब बात कर लेते हैं, कुछ ऐसे भी बच्चे हो सकते हैं जैसे कि मान लेते हैं इसमें चार नंबर, पांच नंबर, छह नंबर, चार नंबर, पांच नंबर और फिर मान लेते हैं छह नंबर। अगर इसका मैं एसजीपीए निकालूं तो कितना बनता है, चार प्लस पांच प्लस छह प्लस चार प्लस पांच प्लस छह डिवाइडेड बाई छह, या एक में और कम कर दिया जाए, यहाँ पे भी पांच कर दिया जाए, वो मै-, मैच हो गया, तो इसका बन जाता है हमारा 4.8। अब जिसका ये ऐसे परसेंटेज आया है उसको जरूरत है कि एटलीस्ट 50% पे ले जाया जाए। अब जिस सब्जेक्ट में उस बच्चे के सबसे अच्छे कमांड है उसके अंदर उसको इंप्रूवमेंट भरना चाहिए। अब इसके अंदर हो सकता है इसमें, अब जरूरी नहीं कि जिसमें चार आए हैं उसी के अंदर ही भरे। जिस सब्जेक्ट में अनएक्सपेक्टेड और कमांड भी अच्छा होना जरूरी है। सबसे बड़ा मेन काम क्या होता है कि हमारे पीछे जो एग्जाम छूट जाते हैं उसको हमें दोबारा पढ़ने का हमारा मन ही नहीं करता, जो कि बहुत बड़ा एक क्या है ड्रॉबैक है। इस बात का ध्यान रखिएगा, दोबारा पढ़ने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। तो हम सोचते हैं अभी तो भरते टाइम पे सोच लेते हैं, लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं तो पीछे वाला नहीं पढ़ते, उसकी वजह से उसके अंदर नेगेटिव इंपैक्ट भी पड़ता है, ध्यान रखिएगा। तो इस वाले बच्चे को जिसका ये सिनेरियो बन रहा हो, यानी 50 से नीचे, आप अपने हिसाब से, अपने सहूलियत के हिसाब से इंप्रूवमेंट भर सकते हैं। सिर्फ उन बच्चों को इंप्रूवमेंट भरना चाहिए क्योंकि वो ये कोर्सेस नहीं कर पाएंगे। अब जिस बच्चे के, जैसे इस वाले बच्चे को तो कभी भी इंप्रूवमेंट नहीं भरना चाहिए, ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं सर, अगर हमारे bcom में 60% से अबव आता है तो कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा क्या? जी नहीं, कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। सिर्फ आपको एमकॉम करते टाइम पे या एमबीए करते टाइम पे आपको इसका बेनिफिट मिलता है, वो भी रेगुलर, ठीक है ना। इस सिचुएशन में क्योंकि आप एलएलबी करते हो या फिर आप एमबीए करते हो, एमकॉम करते हो, यहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट होता है। लेकिन बच्चों के जिनके बहुत अच्छे मार्क्स आ गए, मान लेते हैं कि 90% बन गए, तो ऐसे सिचुएशन में इन दो कोर्सेस कह लो, दो एकेडमिक आगे की बात कर लो, इन दोनों पॉइंट पे एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना पड़ता, उनको डायरेक्ट एंट्री मिल जाता है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर। और भी काफी सारे कोर्सेज में कई जगह पे डायरेक्ट एंट्री मिल जाता है इनको और बेनिफिट मिल जाता है। तो 60% जिसके आए हेल्दी मार्क्स है, सब जगह जा सकता है भाई। 60 से अच्छे आए तो इन दोनों कोर्सेज के अंदर आपको डायरेक्ट एंट्री का मौका, अपॉर्चुनिटी मिल जाता है। और अगर 50 तक है तो आपको इनमें जैसे सी ए, सी एस, सी एम ए में कई जगह पे सी ए में 55 भी है, और सीएस में भी 55 है, ऑनर्स और प्रोग्राम का फंडा किया हुआ है, और इन सभी में एंट्रेंस दे के फिर आपको एडमिशन मिल जाएगा, मतलब बुरे नहीं हैं। और अगर 50 से बिलो हैं तो आप उसमें एडमिशन नहीं ले सकते। तो मैं खासकर उन्हीं स्टूडेंट को बोलूंगा जिनके 50 बिलो हैं, वही इंप्रूवमेंट भरें। और ऐसा नहीं कि आपको इन लाइन के अंदर एक सेमेस्टर में कम दिख रहा है तो उस सेमेस्टर को मैच करने के चक्कर में आप अपना नुकसान कर बैठे, जिसके अंदर आपको प्रॉब्लम होगी। ठीक है। अब वो बच्चे जिनकी इंप्रूवमेंट जो जिन्होंने भर दिया है क्या करें, du जाके कैंसिल करा सकते हैं। जिन्होंने नहीं भरा है वो आप अपने अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा कैसे भरना है। कमेंट में मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दे रहा हूं, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल दे रहा हूं मैं आप सभी बच्चों के लिए। यूट्यूब पे जितने भी हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं, तो कोई भी दिक्कत आता है आके सर मेरे ये चीजें हैं तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है। साथ के साथ जिन बच्चों ने इंप्रूवमेंट भरा है, हमने क्या करा, जो बच्चा इंप्रूवमेंट भर रहा है, क्योंकि वो इंप्रूवमेंट अभी भरेगा, 3 वाला जो है वो 2 का भी इंप्रूवमेंट भरेगा और 1 का भी इंप्रूवमेंट भरेगा। तो उन बच्चों के लिए जो कोर्स लेना चाहते हैं बच्चे लाइव में, वो कोर्स ना सेम प्राइस पे ले सकते हैं। मतलब उनकी हम वैलिडिटी एक्सटेंड कर देंगे कि भाई तुम आराम से अभी से ही पढ़ने लग जाओ थोड़ा थोड़ा। जैसे मान लेते हैं किसी बच्चे ने सेमेस्टर 2 का भरा तो अभी तो पेपर होगा नहीं, वो तो होगा सेमेस्टर 4 के साथ। तो लेकिन हम बोलेंगे कि भाई अभी से ही आप थोड़ा थोड़ा जितना टाइम मिले मिले तब भी ठीक, ना मिले तब भी ठीक, आप अभी से कोर्स ले लीजिए, आपकी वैलिडिटी पूरे 1 साल की करवा देंगे, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं, कुछ भी नहीं, और उसके अकॉर्डिंगली आपका होता रहेगा। और रहा बात सर सेमेस्टर 3 और सेमेस्टर 5, ये दो कोर्सेस, इसके अंदर क्या-क्या कॉमन सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स बन जाते हैं, जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठीक है, मैं आपको ये नहीं कह रहा, मैं कॉमन सब्जेक्ट ले रहा हूं। किसी में आपका जैसे आ जाता है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, किसी में आ जाता है आपका मान लेते हैं बिजनेस मैथ्स, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। यानी जो भी कोर्सेस है, मैं एक बार चलिए बता ही देता हूं, या अगले वीडियो में कभी डिस्कस कर लेंगे। जितने भी कोर्सेस है, अभी हमने नवरात्रि के टाइम पे ऑफर भी चलाया हुआ है, जो बच्चे एनरोल होना चाहते हैं तो 500 रुपए से नीचे, इवन दो 400 से भी नीचे आपको कोर्स मिल जाएगा, 400 से भी बिलो आपका कोर्स मिल जाएगा दैट टाइम। ठीक है, अभी आपके पास सिर्फ 1.5 महीना बचा है। सर 400 से भी नीचे कोर्स मिल जाएगा? यस।
आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और ले सकते हैं। बिल्कुल उन बच्चों के लिए एक फ्रेश बैच लेके आ रहे हैं हम, that is fast track batch. उस बैच में जो चैप्टर लाइव में होंगे वो तो लाइव में ही होने, और साथ के साथ कुछ चैप्टर हम प्री रिकॉर्डेड डाल के देंगे और स्टार मार्क्स लगा के देंगे, जिससे कि आपको बेनिफिट मिल जाए। तो जो बच्चे नहीं पढ़ पाए थे, सिर्फ डेढ़ महीने बचे हैं एग्जाम के, पंद्रह दिन निकल गए, नवंबर है, दिसंबर में तो आपके एग्जाम है, तो एक फास्ट ट्रैक बैच लॉन्च करने जा रहे हैं यहाँ पे हम। तो फास्ट ट्रैक बैच का आपको प्राइस ये मिल जाएगा। कोई भी सब्जेक्ट हो, सर कौन कौन से सब्जेक्ट हो सकते हैं मैं बता ही देता हूँ। हमारे पास एफएम है, हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है, हमारे पास बिजनेस मैथ्स है, हमारे पास बिजनेस स्टेट्स है, हमारे पास इकोनॉमिक्स है, कोई भी चाहे माइक्रो हो चाहे मैक्रो हो, हमारे पास मैनेजमेंट अकाउंट है, हमारे पास अगर कोई बच्चा प्रीवियस लेना चाहता है कॉर्पोरेट अकाउंट, इनकम टैक्स लेना चाहता है, आईटी है, ठीक है ना। तो सारे कोर्सेस अवेलेबल है। आप एक कॉम्बो पैकेज ले सकते हो और उसमें आपको काफी सस्ता पड़ जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको सारी डिटेल बता दिया, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है और होपफुली आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। फास्ट ट्रैक बैच मुझे लगा काफी बच्चे परेशान हैं, तो मैंने सोचा यार इनको एक सेपरेट बैच में सेपरेट तरीके से सारी चीजें कराई जाए, सारे स्टडी प्लान सेपरेट तरीके से कराया जाए तो बेहतर होगा। तो वही चीजें आपको अच्छे लगे तो भी कमेंट में लिखिए, और अगर आपको नहीं लगता तो भी कमेंट में लिखिए, क्योंकि कमेंट से क्या होता है हमें आइडिया लगता है कि बच्चों के मन में क्या चल रहा है, हमें और आगे इसको बेहतर कैसे करना है, है ना। तो ये थोड़ा सा मेरा आज का मेन एजेंडा क्या था कि हम इंप्रूवमेंट भरें या फिर ना भरें, ठीक है। तो होपफुली आपको ये सारी की सारी बातें मेरी समझ में आई होगी। फिर भी नहीं आता तो डिस्क्रिप्शन में आप भेजिए, मैं जैसे ही टाइम मिलेगा मैं उसको रिव्यू जरूर करूँगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट किसी वीडियो में। सब्सक्राइब और लाइक तो आपने कर ही रखा है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरीके से कुछ और इंफॉर्मेशन लेके। अगली वीडियो में सभी के ऊपर एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी प्लान के साथ-साथ कैसे पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए इसके ऊपर भी लेके आऊंगा।